आईए देखते हैं राष्टपती भवन और अम्रित उध्यान जो कि बहुत सुन्दर और आकर्शक है आम जन्ता के लिए साल में एक बार ही खुलता है तो आईए जानते हैं कब खुलता है नमस्कार आप सभी का और एक बार हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ इस उध्यान के अंदर ऐसे कई प्रमुक आकर्शन केंद्र हैं वृत्ताकार फवारे हैं सुन्दर सुन्दर गार्डेन हैं जो कि आपके मन को हर लेगा आईए जानते हैं पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो को देखते हैं राष्टपती भवन में स्थेद अमरित उध्यान का परिवरामन करते हैं बालबाटिका बालबाटिका की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यहाँ पे जो सीसम के पेड़ आपको देखने को मिल रहे हैं इसकी कहानी बहुत है पुराने क्योंकि यह सीसम के पेड़ दो सुपचीज साल पुराने है और आपके मन में एक सवाल क्यों दिखाए दे रहे हैं। क्योंकि educational टूर पर आए हुए हैं। educational turn के लिए। बहुत अच्छी सांगाव जढकार ज़गा में से एक माना जाता है। राश्टपती भवन में स्तीत अमरित उध्यान में बहुत सुंदर सुंदर फूल भी खेले हुए हैं और चारो और पूर पॉधी लगे हुए हैं अमेशा हर्याली भी है और यही हर्याली के कारण अमरित उध्यान राश्टपती भवन के सोहा को और बढ़ा रहा है इस उद्यान में ऐसे कई तरह के फोल लगे हुए हैं जिन फोल को हम बाहर नहीं देख पाएंगे इस अमरीत उद्यान में देख पाएंगे और आप जो ये देख रहे हैं ये है बेशनोई गाडन जूकि छूटे छूटे पेड़ हैं लगे हुए हैं और अलग-अलग कलर के स्टोन से सुसोवीत हो रहे हैं ये बहुत ही सुन्दर बहुत को सूरत लग रहा है आप यहाँ पर आएंगे तो पिक्चर लेने से सेल्फी लेने से अपने आपको रोक नहीं पाएंगे ऐसे फवारे वृतकार गार्डेन जोकि बहुत मनमुहक बहुत ही आकरशक माना जाता है ये प्रमुक केंदर में से एक है यहाँ पे लोग सेल्फी पिक्चर भी लेते हैं और यहाँ पे यानिकी सुरक्षा कर में भी हमेशा तैनात रहते हैं क्योंकि यहाँ पेर पौधे, पत्ते और फूल को तोड़ना शक्त मना है क्योंकि यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से उन फूल पेर पौधे का देखवाल किया जाता है यही कारण है कि यह परिवेश इतना सुन्दर, इतना आकरशक, इतना मनमुहक है पहले इस उद्यान का नाम था मुगल गार्डन, क्योंकि मुगलों के सासनकाल में यह उद्यान बनाया गया था सर एड़वर्ड, लुटियंस ने इस गार्डन को ऐसे निर्मित करवाया था जिसमें ब्रेटेस और इसलामी दोनों विरासत की जलक देखने को मिले अमरीत उद्यान में ऐसे कई तरह के फूल देखने को मिलते हैं यहां गुलाव के ही तकरिवन 138 प्रजातियां मुझूद है और इसके अलावा 10,000 से ज़्यादा ट्यूलीप और 70 से ज़्यादा सीजन फूल है इस अमरीत उद्यान को देखने भारत के कोनी कोने सही नहीं बलकि विदेश से भी परियटक आते हैं यह उद्यान इतना ज़्यादा खोबसूरत है कि सर लुटियंस की पतनी ने इस गार्डन को स्वर्ग कहा था साल 1911 में अंग्रेजों ने कलकत्ता बदल कर जब अपनी राजधानी दिल्ली सिप्ट की थी तो वाइसराय की रहने के लिए दिल्ली में राय सिना की पहाड़ियों को काट कर वाइसराय हाउस बना गया था जुवरतमान में रास्टपती भवन के नाम से जाना जाता है वाई सराय हाउस में साल 1917 में सर लिटियंस ने अमरित उध्यान का डिजाइन किया और साल 1928-1929 में बागवानी का काम अर्थात इस उध्यान का काम सुरू हो गया था तवी आज हमको ये देखने को मिल रहा है ये बहुत सुन्दर बहुत आकर्शक बहुत मनमोहक यहाँ पे जो भी परियाटक आते हैं बहुत ही आननदित हो जाते हैं यहां का द्रिश से ही कुछ ऐसा है मनमोहक है, मन को हरने वाला है, लभाबने वाला है हमारे शाथ विदेशी, अतितिगन भी, विदेशी मित्र भी आये हुए थे हम देशी और विदेशी दोनों प्रसिक्षनारती साथ हाई हुए थे किंद्री इंदी संस्थान आगरा से हमें देख कर बहुत ही खुसे हुई बहुत अच्छा लगा जिस सीज को हम किताबों में देखते थे किताबों में पढ़ते थे आज सामने देख करके बहुत अच्छा लगा ये बल बहुत यादगार रहेगा हम इस बल को नहीं भूल पाएंगे आप भी कभी आईए और आप सभी के लिए बहुत ही सुनेरा मुका है क्यूंकि ये अगस्ट 16 से लेकर के सेप्टमबर 15 तक आप घूम सकते हैं ये उद्यान अमरीत उद्यान खुला है ये जो आप देख रहे हैं इसे वरितकार गार्डन भी कहा जाता है फवारे बहुत ही अच्छे लग रहे हैं और ये जो आप देख रहे हैं ये टेनिस कोट हमारे रास्टपते द्रुपदे मुर्मुजे के द्वारा इनेग्रेट किया गया था अब हम बहुत बहुत प्राइस जो है प्राइस हाई है बहुत तरह तरह के रंग भी रंग के कुलफी आईस क्रीम भी मिलते हैं आप देख सकते हैं ये आप मेनु देख सकते हैं मैंने मोमो, शार्ट, आईस क्रीम, क्विक बाइट्स, सवी तरह के आपको जो पसंद लगे खरे सकते हैं और हम लोग आईस क्रीम खरे दे आईस क्रीम खाए बहुत अच्छा लगा उसके साथ साथ कॉल रिंग्स भी पिए घुमने के बाद अब बाहर की और चले हमारे साथ साथ इसकूल के बच्चे भी आपको दिखाए दे रहे होंगे और यहाँ पे तो सबसे अच्छी बात लगी पेड़ पौधे बहुत बड़े बड़े अब आए हम रास्टपती भवन संग्राले के और जा रहे हैं रास्टपती भवन संग्राले तो रास्टपती भवन संग्राले के और एक बीडियो में आपको जानकारी जरूर दूँगा हमारे जितने भी प्रिसिक्षनार्थी थे साथी गणते सब एक साथ अभी हम रास्टपती भवन संग्राले जाएंगे राश्टपती भवन संग्राले में भी बहुत सारी चीजे हैं जो कि आप वीडियो की माध्यम से देख सकते हैं दोस्तों अगर आप मेरे चीनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा कैसा लगा कॉमेंट्स करके जरूर बताईएगा धन्यवाद